और ये समय है कि हम अगेती सब्जियों की पौध तैयार कर सकते हैं। किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Meri Kheti में। किसान भाइयों, ठंड पड़ रही है और कड़ाके की ठंड से अभी दो दिन से ही मौसम थोड़ा साफ हुआ है और ये समय है कि हम अगेती सब्जियों की पौध तैयार कर सकते हैं। यानी कि जो घिया, जो तोरई 40 दिन बाद आएगा उसकी बाज़ार में 60, 70, 80 रुपए किलो की कीमत मिलेगी, लेकिन जो दो महीने बाद आएगा वो शायद 6, 7, 8 रुपए किलो बिकेगा। तो जो अर्ली पौध तैयार करने का तरीका है वो कैसे कर सकते हैं, क्या टेक्निक है, इस पे हमें जानकारी दे रहे हैं Dr. Brij Mohan. कृषि विज्ञान केंद्र मथुरा में आप विशेषज्ञ हैं। आपसे जानते हैं कैसे किसान भाई घिया, तोरई, खीरा, ककड़ी, कद्दू वर्गीय फसलों की अगेती पौध तैयार कर सकते हैं और कैसे उन्हें अपने खेत में लगा सकते हैं। डॉक्टर साहब
जी, आ, जैसे आपने बताया कि जो हमारी पौध हैं आ, उनको हमें किस प्रकार से तैयार करना चाहिए ताकि हम उससे अगेती फसल ले सकें। देखिए, सब्जी उत्पादन में ये जो हम अर्ली क्रॉपिंग की बात करते हैं, वास्तव में ये बिल्कुल सत्य है कि अगर हम अर्ली खेती की तरफ ध्यान देंगे या किसान भाई हमारे अर्ली फार्मिंग करेगा तो वहाँ पर उसके मुनाफे की संभावना कई गुना अधिक तक बढ़ जाती है। देखिए, क्योंकि इस समय जो तापक्रम है वो कम चल रहे हैं और यहाँ बात कर रहे हैं हम इस समय जो हमारे आने वाले समय की जो फसलें हैं, जैसे लौकी है, तोरई है, आपका खीरा है, ककड़ी है, तो इस इनकी पौध हम तैयार किस प्रकार से करें ताकि हम एक अर्ली क्रॉपिंग की एक समय पे हम इनसे उत्पादन लेना शुरू कर दें। देखिए, क्योंकि जो लौकी है, तोरई है, खीरा है, ककड़ी है, अनुमानतः इनकी फ्लावरिंग चालीस से लेकर पचास दिन में स्टार्ट होती है और अगर हम उस समय में, यानी उस समय में अगर हम इनकी पौध तैयार करते हैं या इनको खेत के अंदर लगाते हैं तो हमारी जो उपज है वो जून जुलाई के आसपास आएगी, तो उस समय में इसकी कीमत उतनी अच्छी नहीं मिल पाती है। इस समय तापक्रम कम है, लेकिन हमें फिर भी पौध तैयार करनी है ताकि हम 15 फरवरी के बाद या मार्च के फर्स्ट वीक में अपनी इन पौधों को खेत में लगा दें और खेत में लगाने के बाद में हम इससे उत्पादन लेना शुरू कर दें। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि हम इनकी पौधों को तैयार करें। अब पौध तैयार कैसे करें? देखिए, पौध तैयार करने के कई सारे तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका होता है कि प्रोट्रे के अंदर हम जो हमारा प्रोपेगेटिंग मटेरियल है, आजकल आर्टिफिशियल प्रोपेगेटिंग मटेरियल आ रहा है जिसके अंदर आपके कोकोपीट भी है, परलाइट भी है, वर्मिकुलाइट भी है, सब चीज़ें सब मिश्रण मिला होता है। लेकिन अगर आपके पास में ये कोकोपीट, परलाइट, वर्मिकुलाइट वाला मिश्रण नहीं है तो हम गोबर की खाद आधी और आधी मिट्टी, जिसके अंदर हम फफूंदी नासी और एक इंसेक्टिसाइड उसके अंदर हम मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद अपनी प्रोट्रे में भर देते हैं। तो प्रोट्रे में जो पौधे हैं हमारे चार से लेकर पाँच दिन में उसका जर्मिनेशन हो जाता है और जब आपके यहाँ के क्लाइमेट अच्छी हो जाती है और लगाने का समय आपका नज़दीक आ जाता है तो आप उसको मुख्य खेत में रोपित कर सकते हैं। उस
इसे डॉक्टर साहब, इसे कागज़ के गिलासों में या दोनों में, इनमें भी लगा सकते हैं अगर ट्रे नहीं है तो।
जी जी हाँ जी बिल्कुल। जो आपके पास में जैसे ये खाली गिलास होते हैं, कागज़ के हैं, दोने होते हैं, उसमें करना एक ही तरीका पड़ता है कि नीचे से एक छेद कर दे ताकि उसके अंदर जो पानी का ड्रेनेज सिस्टम है वो बन जाए। तो इस प्रकार से हमें इसका ध्यान रखना है। और जो हम प्रोपोगेटिंग मटेरियल ले रहे हैं हम उसको अंदर भर लेते हैं। कहीं कहीं आप साउथ में जाके देखेंगे तो केले के पत्तों के भी वे दोने टाइप गिलास बना देते हैं और उसके अंदर वो प्रोपोगेटिंग मटेरियल भर के उसमें तीन चार बीज लगा देते हैं। और उनको लगाने के बाद अपने किसी पॉली हाउस में, किसी ग्रीन हाउस में, किसी छप्पर में, वरांडे में, जहां पर टेम्परेचर मेंटेन हो सकता है उनको वहां पर रख दें। जर्मिनेशन के बाद उसमें हल्का पानी लगाना है, बिल्कुल उसमें ज़्यादा पानी नहीं लगाना है। और जब भी पानी लगाएं तो कोई भी फफूंदीनाशी या कोई भी कीटनाशी उसके अंदर हल्का सा ग्राम में मिक्स कर लें, यानी एक लीटर के अंदर एक ग्राम के करीब दवाई डाल दें और उनको लगा दें। समय समय पर उनको धूप भी दिखाते रहें ताकि वो पौधे की जो क्वालिटी है, पौधे की जो कंडीशन है वो अच्छी बनी रहे। और उसके बाद जब आपके खेत में खेत के मुख्य फसल को लगाने का समय आता है, मान लीजिए कि अगर आप इस समय आप पौध तैयार करते हैं और आपको फरवरी के लास्ट में या मार्च के लास्ट में अपने इसमें ट्रांसप्लांट करनी है, तो खेत को अच्छे से तैयार करें और डेढ़ से लेकर दो मीटर पे थाला बना लें और उसको निकाल के उसमें से आप अपने मुख्य खेत में शिफ्ट कर दें। तो देखिए, जहां पर आपको अपनी फसल लगाने के लिए एक महीना इंतजार करना पड़ता, उस एक महीने में या 20-25 दिन के अंदर आपने अपनी पौध तैयार कर ली, यानी आपके खेत के अंदर उस मुख्य समय में आके उस पौधे को आप ट्रांसप्लांट कर देंगे और आपकी फसल और फसलों की कंपैरिजन में कम से कम 25 से 30 दिन पहले आ जाएगी। अगेती फसल चाहे आपकी लौकी की हो, तोरई की हो, खीरे की हो, ककड़ी की हो, उनके रेट हमेशा अच्छे मिलते हैं। जैसे जैसे इसका सीजन लेट हो जाता है इनकी कीमतों में गिरावट आने स्वाभाविक हो जाती है, क्योंकि वही उसका मेन समय होता है। तो किसान भाई, जो भी किसान भाई अर्ली खेती की इनकी फसलों की खेती करना चाहते हैं तो वो अपनी पौध अपने घर में ही स्वयं में ही तैयार कर सकते हैं, उनको बाहर कहीं जाने की जरूरत नहीं है। और कम से कम उनका एक महीने का जो गैप है वो पूरा हो जाता है, यानी एक महीने की सीधी सीधी बचत हो जाती है। यानी कहने का मतलब ये है कि जब हम फसल को बाजार में बेचने के लिए आते हैं तो उससे एक महीना पहले ही हमारी जेब में पैसा आने की संभावना बन जाती है।
तो किसान भाइयों, डॉक्टर साहब ने आपको बताया कि अगर आपको 15 फरवरी से पूर्व तैयार पौध अपने खेत में ट्रांसप्लांट करनी है और दूसरे किसानों के मुकाबले अच्छी आय अर्जित करनी है तो अभी से तैयार हो जाइए और जल्द से जल्द अपने पॉली हाउस में, झोपड़ी में या ऐसी जगह जहां तापमान नियंत्रित रह सकता हो पौध तैयार करें ताकि समय से पूर्व सब्जी मिल सके और सब्जी की अच्छी कीमत मिल सके। तो किसान भाइयों, देखते रहिए हमारा चैनल Meri Kheti और सब्सक्राइब करिए ताकि हम आपको नए नए वीडियो, नई नई जानकारियाँ देते रहें। नमस्कार।